रबी कालीन मक्का की बिजाई समाप्त हो चुकी है और फसल अब प्रगति के विभिन्न चरण में है। अप्रैल में इसकी नई फसल की कटाई तैयारी एवं मंडियों में आवक जोर पकड़ेगी। इससे पूर्व खरीफ कालीन फसल को गर्म एवं शुष्क मौसम से नुकसान हुआ था, जिससे उत्पादन में कमी आ गई। हल्दी और इसकी घरेलू मांग एवं खपत में भारी बढ़ोतरी होने के संकेत मिल रहे हैं, जिससे आगामी दिनों में इसका भाव ऊंचा और तेज रहने की उम्मीद है। दरअसल अब पशु आहार एवं पोल्ट्री फीड उद्योग तथा स्टार्च निर्माताओं के साथ साथ एथेनॉल उत्पादकों की मांग भी तेजी से बढ़ने लगी है, जिसे स्वदेशी उत्पादन से पूरा करना आसान नहीं होगा। स्टार्च निर्माता अभी जोर शोर से मक्का की खरीद कर रहे हैं, क्योंकि आगे घरेलू प्रभाग में इसका अभाव होने तथा दाम बढ़ने की संभावना है। व्यापार विश्लेषकों के अनुसार निकट भविष्य में यदि मक्का के मूल्य में 200 से 250 रुपये प्रति क्विंटल का और इजाफा हो जाए तो कोई हैरानी की बात नहीं होगी। खरीफकालीन मक्का की आवक अभी जारी है। पिछले कुछ दिनों के अंदर किसानों द्वारा स्टॉक की बिक्री बढ़ाने एवं उपभोक्ता उद्योगों की लिवाली धीमी होने से प्रमुख उत्पादक मंडियों में मक्का के दाम में 100 रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट आ गई थी। मक्का का भाव जब 2175 से 2200 रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया, तब स्टार्च निर्माताओं ने इसकी भारी खरीद शुरू कर दी। पंजाब हरियाणा पहुंच के लिए मध्य प्रदेश एवं राजस्थान के मक्के का भाव घटकर पहले 2290 से 2300 रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया था, मगर अब यह सुधरने लगा है। पिछले दिन इसका भाव बढ़कर 2490 से 2500 रुपये प्रति क्विंटल की ऊंचाई पर पहुंच गया। ऊंचे दाम के कारण भारत से मक्का का निर्यात प्रभावित होने लगा है। ध्यान देने की बात है कि स्टॉक के अभाव में दिल्ली में मक्का का बड़ा कारोबार हो रहा है। इसके बजाय उत्पादक मंडियों से खपत वाले उद्योगों से माल पहुंचाया जा रहा है। खाद्य उद्देश्य में मक्का की खपत बढ़ रही है। बिहार की मंडियों में मक्का की कम आवक हो रही है और भाव ऊंचा होने से उत्तरी राज्यों के खरीदार इसकी लिवाली में ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं, मगर बांग्लादेश तथा नेपाल में यह भेजा जा रहा है, जो इससे काफी समीप है। Bureau report, market times TV.